नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अग्रिम एमपीपीएससी एकेडमी में। और दोस्तों, आज से हम एक नई शुरुआत कर रहे हैं और ये शुरुआत है दोस्तों, इस सीरीज में दोस्तों हम लोग बातचीत करेंगे भारत के संविधान पर। और दोस्तों ये कंप्लीट सीरीज कराई जाएगी आप लोगों को भारत के संविधान की। तो दोस्तों ये सीरीज सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होने वाली है दोस्तों। और आज से हम दोस्तों स्टार्ट करने वाले हैं भारत के संविधान को। और आज हम लोग दोस्तों बात करेंगे भारत के संविधान के अंतर्गत भारत की संविधान सभा, भारत की संविधान सभा पर। ठीक है दोस्तों, और ये भी देखेंगे कि संविधान सभा का विचार किसने किसने दिया। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं कि भारत का संविधान, भारत का संविधान क्या होता है। तो संविधान क्या होता है दोस्तों? तो संविधान क्या होता है? संविधान वह दस्तावेज होता है दोस्तों जिसके आधार पर, वह दस्तावेज है दोस्तों जिसके आधार पर किसी भी देश की क्या होती है दोस्तों, शासन की व्यवस्था क्या होती है दोस्तों, संचालित की जाती है। तो किसी भी देश की शासन व्यवस्था क्या होती है दोस्तों, संचालित की जाती है किसके द्वारा? संविधान के द्वारा। और क्या है दोस्तों, तो इस प्रकार से संविधान क्या हुआ दोस्तों, एक प्रकार का डॉक्यूमेंट हुआ, एक प्रकार का लीगल क्या हुआ दोस्तों, दस्तावेज है। तो संविधान क्या है दोस्तों, एक प्रकार का वैधानिक दस्तावेज है जिसके आधार पर किसी भी देश की शासन व्यवस्था संचालित की जाती है। और भारतीय संविधान का जो निर्माण था दोस्तों, उसका निर्माण दोस्तों भारत की संविधान सभा के द्वारा किया गया, भारत की संविधान सभा के द्वारा किया गया। और भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली जो संविधान सभा था, सभा थी दोस्तों, उसका गठन जुलाई 1946 में कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के रिकमेंडेशन के आधार पर क्या किया गया दोस्तों, किया गया। तो जुलाई 1946 में कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर क्या किया गया दोस्तों, संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन किया गया। कब किया गया? जुलाई 1946 में किया गया। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आगे एक एक करके देखते चलते हैं। तो ये तो दोस्तों हमने थोड़ा सा संविधान पर बात की। अब दोस्तों आगे हम लोग बात करेंगे आगे हम लोग दोस्तों बातचीत करेंगे संविधान सभा पर। ठीक है दोस्तों, तो संविधान सभा जैसा कि हमने बात की कि संविधान सभा का है ना गठन जुलाई 1946 में कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर किया गया। ठीक है दोस्तों, कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर किया गया था और जुलाई 1946 में किया गया था। ठीक है दोस्तों, अब देख लेते हैं संविधान सभा को एक एक करके पॉइंट वाइज दोस्तों देखते चलेंगे। इधर हो जाते हैं दोस्तों। संविधान सभा के विचार को व्यावहारिक रूप में सर्वप्रथम अमेरिका के, व्यावहारिक रूप में दोस्तों सर्वप्रथम अमेरिका के संविधान में क्या किया गया दोस्तों, अपनाया गया। तो क्या हुआ दोस्तों, जो व्यवहारिक रूप में सर्वप्रथम अमेरिका और फ्रांस में संविधान सभा को अपनाया गया और भारत की स्वतंत्रता के राष्ट्रीय आंदोलन के लंबे कालखंड में अनेक अवसरों पर प्रत्यक्ष एवं परोक्ष रूप से संविधान सभा के गठन की मांग की गई। तो क्या था दोस्तों, संविधान सभा के विचार को व्यावहारिक रूप में सर्वप्रथम अमेरिका और फ्रांस में व्यावहारिक रूप में अपनाया गया दोस्तों, और भारत की और भारत की स्वतंत्रता के राष्ट्रीय आंदोलन के लंबे कालखंड में अनेक अवसरों पर प्रत्यक्ष एवं परोक्ष रूप से संविधान सभा के गठन की मांग की गई। संविधान सभा के सिद्धांत का दर्शन, संविधान सभा का जो सिद्धांत है दोस्तों, संविधान सभा के सिद्धांत का दर्शन सर्वप्रथम बाल गंगाधर तिलक के निर्देश में निर्मित स्वराज्य विधेयक में मिलता है। तो संविधान सभा के सिद्धांत का दर्शन दोस्तों सबसे पहले बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में निर्मित जो स्वराज्य विधेयक था उसमें मिलता है दोस्तों। और डेट याद रखेंगे दोस्तों अठारह सौ पंचानवे सन याद रखेंगे, अठारह सौ पंचानवे में इन्होंने क्या किया था, संविधान सभा के सिद्धांत को क्या किया था दोस्तों, संविधान सभा के सिद्धांत की बात रखी थी। ठीक है दोस्तों, तो सर्वप्रथम संविधान सभा के सिद्धांत का दर्शन बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में निर्मित स्वराज्य विधेयक में मिलता है। ठीक है दोस्तों, स्वराज्य विधेयक में मिलता है। आगे देख लेते हैं दोस्तों, सन 1922 में, उसके बाद दोस्तों सन 1922 में गांधी जी ने भारतीय संविधान के निर्माण के लिए भारत की संविधान सभा की आवश्यकता पर बल दिया।
तो सन 1922 में दोस्तों गांधी जी ने क्या किया, भारतीय संविधान के निर्माण के लिए भारत की संविधान सभा की आवश्यकता पर बल दिया और उन्होंने अपनी पत्रिका हरिजन पत्रिका में यह विचार व्यक्त किया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा। उन्होंने क्या कहा दोस्तों कि जो भारतीय संविधान है वो क्या होगा, भारतीयों की इच्छा के अनुसार ही होगा। तो महात्मा गांधी जी ने क्या कहा कि भारत का संविधान भारतीय स्वयं बनाएंगे और उसके लिए भारत की संविधान सभा हो, ऐसा विचार उन्होंने दिया। और अपनी हरिजन पत्रिका में उन्होंने क्या कहा दोस्तों कि भारत का संविधान जो है वो भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा। ठीक है दोस्तों, आगे है दोस्तों फिर क्या हुआ, अप्रैल 1923 22 में दोस्तों अठारह सौ पंचानवे में सबसे पहले तो किन्होंने दिया दोस्तों, तो बाल गंगाधर तिलक जी ने स्वराज्य विधेयक में, है ना, पहली बार जो है तो संविधान सभा का जिक्र किया। और दोस्तों फिर 1922 में महात्मा गांधी ने अपनी पत्रिका हरिजन में बोला। और दोस्तों अब अप्रैल 1923 में जो सप्रू समिति, सप्रू समिति यहाँ पे शत्रु हो गया दोस्तों, उसको सुधार लेंगे, है ना, सप्रू नहीं दोस्तों शत्रु, शत्रु नहीं दोस्तों सप्रू समिति, सप्रू समिति की सुधार, सप्रू समिति यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। तो सप्रू समिति ने कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल का प्रारूप तैयार किया। अप्रैल 1923 में गठित सप्रू समिति ने कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल का प्रारूप तैयार किया। इसे 1925 में गांधी जी की अध्यक्षता वाले दिल्ली सर्वदलीय सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया। तो ये जो दोस्तों कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल का जो प्रारूप था ये 1923 में गठित सप्रू समिति ने बनाया था और इसको दोस्तों 1925 में गांधी जी की अध्यक्षता वाले दिल्ली सर्वदलीय सम्मेलन में पेश किया गया था। यह संविधान निर्माण की दिशा में पहला महत्वपूर्ण प्रयास था। और ये जो क्या था दोस्तों, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल का प्रारूप था, ये संविधान निर्माण की दिशा में पहला महत्वपूर्ण क्या था दोस्तों, प्रयास था, पहला महत्वपूर्ण प्रयास था। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। फिर उसी के अगले साल दोस्तों 1924 में क्रिप्स मिशन ने भारत में संविधान सभा के गठन की बात को स्पष्टतया स्वीकार किया, परंतु इसे व्यावहारिक रूप वर्ष 1946 में कैबिनेट मिशन प्रस्ताव द्वारा प्रदान किया जा सका। तो दोस्तों 1924 में क्या हुआ, क्रिप्स मिशन ने भारत में संविधान सभा के गठन की बात को स्पष्टतया क्या किया दोस्तों, स्वीकार कर लिया, लेकिन उसको व्यावहारिक रूप वर्ष 1946 में कैबिनेट मिशन प्रस्ताव द्वारा प्रदान किया जा सका। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं, संविधान सभा के लिए चुनाव जुलाई अगस्त 1946 ईस्वी में हुए और ब्रिटिश भारत के लिए आवंटित दो सौ छियानवे सीटों, दो सौ छियानवे सीटों, दो सौ छियानवे सीटों हेतु इस चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 208, मुस्लिम लीग को 73 एवं छोटे समूहों व स्वतंत्र सदस्यों को 15 सीटें प्राप्त हुई। तो दोस्तों, जो जुलाई अगस्त 1946 में जो चुनाव हुए उसमें ब्रिटिश भारत के लिए आवंटित दो सौ छियानवे सीटों हेतु जो चुनाव हुआ, तो इस चुनाव में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 208, मुस्लिम लीग को 73 और छोटे समूह व स्वतंत्र सदस्यों को 15 सीटें प्राप्त हुई। तो दोस्तों दो सौ छियानवे सीटों पर क्या हुआ दोस्तों, चुनाव हुआ और इसमें से क्या हुआ दोस्तों, 208 सीटें मुस्लिम लीग को मिली दोस्तों और तिहत्तर सीटें दोस्त सॉरी दोस्तों 208 सीटें कांग्रेस को मिली और मुस्लिम लीग को दोस्तों तिहत्तर सीटें मिली और जो छोटे समूह थे दोस्तों उनको 15 सीटें मिली। याद रखेंगे दो सौ छियानवे सीटों पर चुनाव हुए, कुल कितनी सीटें थी दोस्तों, तो याद रखेंगे तीन सौ थ्री एट्टी नाइन, तीन सौ नवासी में दोस्तों दो सौ छियानवे पर चुनाव हुए थे। बाकी जो सीटें थी दोस्तों वो राजा रजवाड़ों के लिए थी और वो क्या थे दोस्तों, मनोनीत होते थे। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं। यह स्पष्ट था कि संविधान सभा आंशिक रूप से चुनी हुई और आंशिक रूप से नामांकित निकाय थी। तो दोस्तों हुआ क्या, जो संविधान सभा थी दोस्तों वो क्या थी, आंशिक रूप से, मतलब उसके क्या थे दोस्तों, कुछ मेंबर आंशिक रूप से चुने हुए थे और कुछ क्या थे दोस्तों, नामांकित थे। कुछ क्या थे दोस्तों, उनको मनोनीत कर लिया गया था। तो कुछ आंशिक रूप से चुने हुए थे और कुछ क्या थे दोस्तों, मनोनीत सदस्य थे। तो इस तरह से क्या था दोस्तों, जो संविधान सभा थी, जो संविधान सभा थी दोस्तों, जो संविधान सभा थी दोस्तों, ये क्या थी, संविधान सभा क्या थी दोस्तों, आंशिक रूप से चुनी हुई और आंशिक रूप से नामांकित निकाय थी। इसके अतिरिक्त सदस्यों का चयन अप्रत्यक्ष रूप से प्रांतीय व्यवस्थापिका के सदस्यों द्वारा किया जाना था। तो इसके जो क्या थे दोस्तों, अतिरिक्त सदस्य थे, उनका चयन अप्रत्यक्ष रूप से प्रांतीय व्यवस्थापिका के सदस्यों द्वारा किया जाना था, जिसका चुनाव एक सीमित मताधिकार के आधार पर किया गया था। और इसका चुनाव दोस्तों सीमित मताधिकार के आधार पर किया गया था।
आगे देख लेते हैं दोस्तों, देश के विभाजन की योजना स्पष्ट होने पर संविधान सभा की संरचना को पुनः व्यवस्थित किया गया। और क्या हुआ दोस्तों, जब मुस्लिम लीग को तिहत्तर सीटें मिली तो क्या किया, मुस्लिम लीग ने बाइकाट कर दिया संविधान सभा का और उसने अलग पाकिस्तान की मांग करना शुरू कर दिया। और इस तरह से क्या हुआ दोस्तों, देश का विभाजन हो गया। और देश के विभाजन की योजना स्पष्ट होने पर दोस्तों संविधान सभा की संरचना को फिर से व्यवस्थित किया गया और पाकिस्तान में शामिल होने वाले क्षेत्रों व देशी रियासतों से चुनकर आने वाले सदस्य अब भारत की संविधान सभा के सदस्य नहीं रहे। तो पाकिस्तान में जो क्षेत्र शामिल हो गए दोस्तों और जो देशी रियासतें, जो देशी रियासतें पाकिस्तान में चली गई, उनसे जो चुन करके आने वाले सदस्य थे अब भारत की संविधान सभा के सदस्य नहीं रह गए थे। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं पाकिस्तान में शामिल होने वाले क्षेत्रों व देशी रियासतों से चुनकर आने वाले सदस्य अब भारत की संविधान सभा के सदस्य नहीं रहे। अब संविधान सभा तीन सौ नवासी के स्थान पर दो सौ निन्यानवे सदस्य रह गए। तो कितने सदस्य बचे दोस्तों? तीन सौ नवासी के स्थान पर दो सौ, तीन सौ नवासी के स्थान पर दो सौ निन्यानवे सदस्य रह गए। संविधान सभा में क्या हुआ दोस्तों, जब मुस्लिम लीग ने क्या किया दोस्तों, अलग पाकिस्तान, जब क्या हुआ दोस्तों, भारत पाकिस्तान का विभाजन हो गया तो तीन सौ नवासी जो संविधान सभा के सदस्य तीन सौ नवासी थे तो उनके स्थान पर क्या हुआ दोस्तों, दो सौ निन्यानवे सदस्य रह गए। याद रखेंगे दोस्तों, ऐसा क्वेश्चन बनता है परीक्षा में कि अब पाकि भारत और पाकिस्तान या विभाजन के बाद भारत की संविधान सभा में कितने सदस्य थे। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग याद रखेंगे दो सौ निन्यानवे सदस्य रह गए थे, जिनमें से दो सौ उनतीस सदस्य दोस्तों प्रांतों से थे तथा सत्तर देशी रियासतों के थे। और उसमें से क्या था दोस्तों, दो सौ निन्यानवे में दो सौ उनतीस प्रांतों से थे और सत्तर सदस्य क्या थे दोस्तों, देशी रियासतों से थे। याद रखेंगे। आगे देख लेते हैं दोस्तों, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई। 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ दोस्तों, जो संविधान सभा थी उसकी पहली बैठक हुई और प्रथम बैठक में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। और उसी पहली बैठक में ही क्या किया गया दोस्तों, जो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी थे उनको अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। और दोस्तों ये क्या थे, संविधान सभा के सबसे बुजुर्ग सदस्य थे, इसी कारण इनको क्या किया गया था दोस्तों, अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। 11 दिसंबर 1946, 9 दिसंबर 1946, उसके बाद दोस्तों 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष और एच सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष चुना गया। तो 11 दिसंबर को क्या हुआ दोस्तों, ग्यारह दिसंबर, उसके दो दिन बाद ही दोस्तों 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष और एच सी मुखर्जी को क्या किया गया दोस्तों, उपाध्यक्ष चुना गया तथा इसी दिन सर बी एन राव को संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया। तो जो पहली बैठक थी दोस्तों उसमें अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अध्यक्ष बनाया गया। और क्यों बनाया गया दोस्तों, क्योंकि वो सबसे बुजुर्ग सदस्य थे। और फिर दोस्तों उसके दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष और एच सी मुखर्जी को उपाध्यक्ष चुना गया। और साथ ही दोस्तों इसी दिन सर बी एन राव को क्या कर लिया गया था, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त कर लिया गया था। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं दोस्तों, अब आया उद्देश्य प्रस्ताव। संविधान निर्माण का प्रारंभ दोस्तों 13 दिसंबर 1946 को। संविधान क्या हो दोस्तों, संविधान का जो निर्माण था उसका प्रारंभ कब से हुआ, तो याद रखेंगे 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से हुआ। तो संविधान निर्माण का प्रारंभ दोस्तों जो 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया था दोस्तों, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने जो उद्देश्य प्रस्ताव ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पारित किया था, उसी से क्या हुआ दोस्तों, संविधान निर्माण का प्रारंभ हो गया। और यही उद्देश्य प्रस्ताव दोस्तों भावी संविधान की रूपरेखा बना। और यही जो उद्देश्य प्रस्ताव था दोस्तों बाद के भविष्य के जो संविधान बना हमारी, तो उसकी रूपरेखा बना। और इस उद्देश्य प्रस्ताव में दोस्तों कितने अनुच्छेद थे, तो आठ अनुच्छेद थे। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा पारित उद्देश्य प्रस्ताव में कितने अनुच्छेद थे, तो याद रखेंगे दोस्तों आठ अनुच्छेद थे। यदि आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए कि 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव में कितने अनुच्छेद थे, तो आप लोग याद रखेंगे आठ अनुच्छेद थे। नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव में भारतीय संविधान के प्रमुख उद्देश्य जैसे सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता व उपासना का अधिकार आदि सम्मिलित थे। तो क्या था दोस्तों, नेहरू का जो उद्देश्य प्रस्ताव था उसमें भारतीय संविधान के प्रमुख उद्देश्य जैसे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता व उपासना का अधिकार आदि शामिल थे। समाज के पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों और अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा की घोषणा हुई। अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा की घोषणा हुई।
और इसी उद्देश्य प्रस्ताव में भारत को एक संप्रभु राज्य के रूप में पहचाना गया। और इसी उद्देश्य प्रस्ताव में दोस्तों जो भारत था उसको एक संप्रभु राज्य के रूप में पहचाना गया तथा विश्व शांति पर बल प्रदान किया गया। और क्या किया गया दोस्तों, जो विश्व की शांति थी तो उस पर क्या किया गया दोस्तों, जोर दिया गया कि विश्व में शांति रहे। तो नेहरू के इस उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी 1946 को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। और ये जो उद्देश्य प्रस्ताव था दोस्तों, इसको कब स्वीकार किया गया? तो 22 जनवरी 1946 को सर्वसम्मति से, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस यहाँ पे होगा दोस्तों, 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। यहाँ पे ध्यान में रखेंगे दोस्तों, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो नेहरू जी के उद्देश्य प्रस्ताव को कब स्वीकार किया गया? तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। इस समय भारतीय संविधान के स्वरूप को काफी हद तक प्रभावित किया। इसने क्या किया दोस्तों, इसने भारतीय संविधान के स्वरूप को काफी हद तक प्रभावित किया। बाद में इसी उद्देश्य प्रस्ताव के परिवर्तित रूप से संविधान की प्रस्तावना बनी। और बाद में क्या हुआ दोस्तों, इसी जो उद्देश्य, यही जो उद्देश्य प्रस्ताव था, इसी के रूप को मॉडिफाई कर दिया गया दोस्तों, परिवर्तित कर दिया गया और संविधान की प्रस्तावना बनाई गई। संविधान सभा में दोस्तों पंद्रह महिलाएँ शामिल थी। याद रखेंगे संविधान सभा में कितनी महिलाएँ थी? तो संविधान सभा में पंद्रह महिलाएँ शामिल थी, जिनमें क्रमशः दोस्तों विजय लक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर, सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, पूर्णिमा बनर्जी, लीला रॉय, दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, रेणुका राय, मालती चौधरी, दक्षयानी वेलायुधन, बेगम एजाज रसूल। ये क्या थी दोस्तों? बेगम एजाज रसूल। याद रखेंगे संविधान सभा में एकमात्र क्या थी दोस्तों, मुस्लिम महिला जो थी, तो उनका नाम था दोस्तों बेगम एजाज रसूल। ये क्वेश्चन कई बार बना है दोस्तों। एनी मस्करीनी और अम्मू स्वामीनाथन। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग एक दो बार इनके नाम को जरूर देखें, क्योंकि आपसे इस तरह से प्रश्न भी बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सी महिला संविधान सभा की सदस्य नहीं थी। तो याद रखेंगे दोस्तों, जब आपको पता रहेगा तो आप लोग तभी कर पाएंगे, अन्यथा की स्थिति में गड़बड़ हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, एक बार फिर से देख लेते हैं। विजय लक्ष्मी पंडित, राजकुमारी अमृत कौर, सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी, पूर्णिमा बनर्जी, लीला रॉय, दुर्गा बाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, रेणुका रॉय, मालती चौधरी, दक्षयानी वेलयुदन, बेगम एजाज रसूल, एनी मस्करीनी, अम्मू स्वामी नाथन। आगे देख लेते हैं दोस्तों, स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा क्या परिवर्तन हुआ। तो भारत स्वतंत्रता अधिनियम संविधान सभा में क्या हुआ दोस्तों, स्वतंत्रता अधिनियम के द्वारा क्या परिवर्तन हुआ ये देख लेते हैं। तो भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान की संरचना में निम्न परिवर्तन किए। तो भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ने क्या किया दोस्तों, संविधान की संरचना में निम्न परिवर्तन किया। पहला परिवर्तन क्या था दोस्तों, पहला जो परिवर्तन था वो पहला परिवर्तन क्या था, संविधान सभा को पूर्ण रूप से संप्रभु निकाय बनाया गया जो स्वेच्छा से कोई भी संविधान बना सकती थी। तो जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस था दोस्तों, तो उसने क्या किया, संविधान सभा को पूर्ण रूप से संप्रभु निकाय बना दिया और वो संविधान सभा अपनी इच्छा से कोई भी संविधान बना सकती थी। और इस अधिनियम ने संविधान को ब्रिटिश संसद द्वारा भारत के संबंध में बनाए गए किसी भी कानून को समाप्त करने अथवा बदलने का अधिकार दे दिया। तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम ने क्या किया दोस्तों, संविधान अधिनियम ने संविधान को ब्रिटिश संसद द्वारा भारत के संबंध में बनाए गए किसी भी कानून को समाप्त करने अथवा बदलने का अधिकार भी दे दिया। दूसरा जो परिवर्तन था दोस्तों, तो संविधान सभा एक विधायिका भी बन गई। संविधान सभा क्या थी दोस्तों, एक विधायिका भी बन गई। दूसरे शब्दों में संविधान सभा को दो अलग-अलग काम सौंपे गए, जिसमें से एक कार्य स्वतंत्र भारत के लिए संविधान बनाना था तथा दूसरा कार्य देश के लिए सामान्य कानून लागू करना था। तो संविधान सभा क्या थी दोस्तों, पूर्ण रूप से संप्रभु निकाय बन गई, अपनी इच्छा से कोई भी संविधान बना सकती थी, है ना। और ब्रिटिश संसद द्वारा यदि कोई कानून बनाया गया है तो उसको समाप्त कर सकती थी या उसको बदलने का अधिकार भी उसको भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के द्वारा मिल गया था। और संविधान सभा क्या थी दोस्तों, विधायिका भी बन गई। दूसरे शब्दों में संविधान सभा को दो अलग-अलग काम सौंपे गए, जिनमें से एक कार्य स्वतंत्र भारत के लिए संविधान बनाना था तथा दूसरा कार्य देश के लिए सामान्य कानून लागू करना था। तो क्या था दोस्तों, संविधान सभा के दो कार्य थे, एक तो संविधान का निर्माण करना और दूसरा कार्य दोस्तों देश के लिए सामान्य कानून लागू करना था।
आगे देख लेते हैं दोस्तों, इस प्रकार संविधान सभा स्वतंत्र भारत की पहली संसद बनी। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो संविधान सभा थी वो स्वतंत्र भारत की पहली संसद बनी और जब भी इस सभा की बैठक संविधान सभा के रूप में होती थी तब इसकी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करते थे। तो जब क्या होता था दोस्तों, संविधान सभा की बैठक संविधान सभा की बैठक संविधान सभा के रूप में होती थी तब अध्यक्षता कौन करते थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करते थे। तथा जब बैठक विधायिका के रूप में होती थी तब इसकी अध्यक्षता जीवी मावलंकर करते थे। ठीक है दोस्तों, तो दो कार्य हो गया, एक तो संविधान जब निर्माण के लिए संविधान सभा के रूप में बैठती थी तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और जब विधायिका के रूप में कानून बनाने के लिए बैठती थी तो उसकी अध्यक्षता जीवी मावलंकर जी करते थे। ठीक है दोस्तों, और जीवी मावलंकर दोस्तों पहले लोकसभा अध्यक्ष भी थे। तो संविधान सभा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक इन दोनों रूपों में कार्य करती रही। इस समय तक संविधान निर्माण का कार्य पूरा हो चुका था। और संविधान सभा दोस्तों यदि आपसे पूछा जाए कि संविधान सभा कब तक कार्य करती रही तो आप लोग बताएंगे कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक दोनों रूपों में संविधान सभा कार्य करती रही। और दोस्तों आगे देख लेते हैं संविधान सभा की समितियां। संविधान सभा की समितियां, तो संविधान सभा ने संविधान के निर्माण से संबंधित विभिन्न कार्यों को करने के लिए कई समितियों का गठन किया। तो संविधान सभा ने क्या किया था दोस्तों, संविधान के निर्माण से संबंधित विभिन्न कार्यों को करने के लिए कई समितियों का गठन किया। और इनमें दोस्तों आठ बड़ी समितियां थी और जो अन्य छोटी समितियां थी, इन समितियों और अध्यक्षों के नाम देख लेते हैं दोस्तों, इस प्रकार से थे। तो कुछ क्या थी, आठ दोस्तों बड़ी समितियां थी और क्या था, और कुछ क्या थी, छोटी समितियां थी। इन समितियों और अध्यक्षों के नाम दोस्तों इस प्रकार से हैं। बड़ी समितियां एवं उनके अध्यक्ष, बड़ी समितियां और उनके अध्यक्ष। तो पहली समिति दोस्तों संघ शक्ति समिति, संघ शक्ति समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। संघ शक्ति समिति दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू। संघीय संविधान समिति, संघीय संविधान समिति, ये इनके अध्यक्ष भी कौन थे दोस्तों, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तीसरा दोस्तों राज्यों के लिए समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो नेहरू जी दोस्तों देखिए तीन बड़ी समितियों के अध्यक्ष थे, संघ शक्ति समिति, संघीय संविधान समिति, राज्यों के लिए समिति। तो याद रखेंगे संघ शक्ति, संघीय संविधान समिति और राज्यों के लिए समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। प्रांतीय संविधान समिति, इसके अध्यक्ष दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति, इसके अध्यक्ष भी क्या थे दोस्तों? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। तो पहली पाँच समितियों में दोस्तों तीन के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू, संघ शक्ति समिति, संघीय संविधान समिति, राज्यों के लिए समिति, इनके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू और प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति, इसके भी अध्यक्ष दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल। यहाँ पे दोस्तों मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, याद रखिएगा आप लोग, परीक्षा में बहुत कंफ्यूज करेगा ये ये पॉइंट। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं छठवीं समिति दोस्तों प्रारूप समिति। प्रारूप समिति के अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और संचालन समिति के अध्यक्ष भी क्या थे दोस्तों? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। तो प्रक्रिया नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष, संचालन समिति दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष। ठीक है दोस्तों, और प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इस तरह से दोस्तों ये बड़ी समितियाँ हो गई, आठ बड़ी समितियाँ, जिनमें से क्या था दोस्तों, तीन के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू, दो के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, प्रक्रिया नियम समिति के अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति की दो उप समितियाँ थी। तो मौलिक अधिकार एवं जो अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति थी दोस्तों, उसकी क्या थी, दो उप समितियाँ थी। इसमें से पहली थी मौलिक अधिकार उप समिति, जिसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी को बनाया गया था, और दूसरे दोस्तों अल्पसंख्यक उप समिति जिसका अध्यक्ष एच सी मुखर्जी जी को बनाया गया था। तो याद रखेंगे कि जो मौलिक अधिकार और एवं अल्पसंख्यकों से संबंधित परामर्श समिति थी उसकी दो उप समितियाँ भी थी, और उसमें दोस्तों मौलिक अधिकार उप समिति जिसका अध्यक्ष जे बी कृपलानी जी को बनाया गया, और अल्पसंख्यक दोस्तों उप समिति एच सी मुखर्जी जी को अध्यक्ष बनाया गया।
संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार वी एन राव द्वारा संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया गया था। इस प्रारूप में दो अनुच्छेद और तेरह अनुसूचियां थी। तो संविधान का जो पहला प्रारूप तैयार किया गया था दोस्तों, उसको तैयार करने वाले कौन थे? तो संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार वी एन राव द्वारा क्या किया गया था दोस्तों? संविधान का पहला प्रारूप तैयार किया गया था। और इस प्रारूप में दोस्तों 243 आर्टिकल एंड 13 शेड्यूल्स थे। ठीक है दोस्तों, तो दो अनुच्छेद एवं 13 अनुसूचियां थी संविधान के पहले प्रारूप में, याद रखेंगे। आगे दोस्तों प्रारूप समिति, प्रारूप समिति के बारे में देख लेते हैं दोस्तों। तो प्रारूप समिति क्या थी दोस्तों? संविधान के प्रारूप को तैयार करने के लिए 29 अगस्त 29 अगस्त उन्नीस ईस्वी को प्रारूप समिति का गठन किया गया। तो संविधान का जो प्रारूप था दोस्तों, उसको तैयार करने के लिए 29 अगस्त उन्नीस ईस्वी को प्रारूप समिति का गठन किया गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। प्रारूप समिति का अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को नियुक्त किया गया और इसमें अध्यक्ष सहित सात सदस्य थे। कितने सदस्य दोस्तों? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को मिलाकर के सात सदस्य थे, जिनमें से पहले के एम मुंशी मुंबई से निर्वाचित थे, मोहम्मद सादुल्लाह असम से निर्वाचित मुस्लिम लीग के थे, B E Mitra, B L Mitra, B L Mitra थे दोस्तों, अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर मद्रास से निर्वाचित थे, निर्दलीय थे दोस्तों, और एन गोपाला स्वामी आयंगर मद्रास से निर्वाचित थे ये भी, और डी पी खेतान दोस्तों ये भी निर्दलीय थे। तो इस तरह से दोस्तों K M Munshi, Mohammad Saadulla, B L Mitra, Alladi Krishnaswami Ayyar, N Gopalaswami Ayyangar, D P Khaitan, ये क्या थे दोस्तों? प्रारूप समिति के सदस्य थे और इसके अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, देख ही लिए। तो इस तरह से दोस्तों अब आगे चलते हैं। बाद में बी एल मित्र और डी पी खेतान के स्थान पर एन माधवाचारी, एन माधव और टी टी कृष्णामाचारी को सदस्य बनाया गया। बाद में दोस्तों बी एल मित्र और डी पी खेतान जी के स्थान पर क्या किया गया? एन माधव और टी टी कृष्णामाचारी को सदस्य बनाया गया। प्रारूप समिति के सदस्यों में से केवल दो के एम मुंशी एवं टी टी कृष्णामाचारी कांग्रेस के सदस्य थे। तो के एम मुंशी और टी टी कृष्णामाचारी क्या थे दोस्तों? प्रारूप समिति में केवल दो क्या थे? कांग्रेसी सदस्य थे, उनमें से के एम मुंशी और टी टी कृष्णामाचारी। ठीक है दोस्तों, तो के एम मुंशी शुरू से ही थे, लेकिन टी टी कृष्णामाचारी दोस्तों बाद में डी पी खेतान के स्थान पर आए थे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से याद रखेंगे। आगे देख लेते हैं दोस्तों, छोटी समितियाँ एवं उनके अध्यक्ष, जो छोटी समितियाँ थी उनके कौन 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 अध्यक्ष थे, इसको देख लेते हैं। तो संविधान सभा के कार्यों से संबंधित समिति जीवी मावलंकर। तो संविधान सभा के कार्यों से संबंधित जो समिति थी दोस्तों, उसके अध्यक्ष जीवी मावलंकर थे। कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष दोस्तों डॉक्टर के एम मुंशी थे। सदन समिति के अध्यक्ष दोस्तों बी पट्टाभी सीतारमैया थे। राष्ट्र राष्ट्र ध्वज संबंधी तदर्थ समिति, राष्ट्र ध्वज संबंधी जो तदर्थ समिति थी दोस्तों, उसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। याद रखेंगे, तदर्थ समिति, राष्ट्र ध्वज संबंधी तदर्थ समिति, ये क्वेश्चन आता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष। मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों एवं जनजातियों व बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए सलाहकार समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है दोस्तों, क्रीडेंशियल क्रीडेंशियल समिति दोस्तों यहाँ पे गलत हो गया है, थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा। क्रीडेंशियल समिति अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर जी थे इसके अध्यक्ष। तो क्रीडेंशियल समिति के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर इसके अध्यक्ष थे। और सातवीं छोटी समिति में दोस्तों वित्त एवं कर्मचारी स्टाफ समिति, इसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। हिंदी अनुवाद समिति इसके अध्यक्ष नहीं थे। उर्दू अनुवाद समिति, प्रेस दीर्घा समिति, आयुक्तों के प्रांतों के लिए समिति, आयुक्तों के प्रांतों के लिए जो समिति थी दोस्तों तो बी पट्टाभी सीतारमैया थे। और भाषाई प्रांतों से संबंधित जो आयोग हैं दोस्तों वो भी थे। और वृत्ति प्रावधानों संबंधी विशेषज्ञ समिति, सर्वोच्च न्यायालय के लिए तदर्थ समितियां, इसके अध्यक्ष एस वरदाचार्य थे, एस वरदचार्य थे। ठीक है दोस्तों, ये कौन थे? सर्वोच्च न्यायालय के लिए जो तदर्थ समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे? एस वरदाचार्य। कौन थे दोस्तों? अध्यक्ष थे सर्वोच्च न्यायालय के लिए तदर्थ समिति के। आगे देख लेते हैं दोस्तों, 30 अगस्त उन्नीस ईस्वी को प्रारूप समिति की प्रथम बैठक हुई और इसके पश्चात संविधान के प्रारूप पर 114 दिनों तक चर्चा की गई। तो जो 30 अगस्त उन्नीस को क्या हुआ दोस्तों, 30 अगस्त उन्नीस ईस्वी को प्रारूप समिति की पहली बैठक हुई और इसके पश्चात क्या हुआ दोस्तों, संविधान के प्रारूप पर 114 दिनों तक क्या किया गया दोस्तों, चर्चा परिचर्चा की गई। और इस दौरान जो क्या हुआ दोस्तों, इस दौरान तैयार प्रारूप पर तीन बार वाचन किया गया। और 114 दिनों में दोस्तों जो प्रारूप बनाया गया था संविधान संविधान निर्माण का, तो संविधान का जो प्रारूप था दोस्तों उस पर तीन बार वाचन किया गया। थ्री टाइम क्या की गई दोस्तों, रीडिंग की गई। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान सभा के समक्ष the constitution as settled by the assembly be passed प्रस्ताव पेश किया। तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या किया था दोस्तों, संविधान सभा के समक्ष the constitution as settled by the assembly be passed नामक प्रस्ताव पेश किया और संविधान के प्रारूप पर पेश इस प्रस्ताव को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित कर दिया गया। और ये प्रस्ताव जो था दोस्तों ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित कर दिया गया और इस पर अध्यक्ष और सदस्यों ने क्या किया दोस्तों, हस्ताक्षर किया। आगे है दोस्तों, भारत के संविधान के पिता आधुनिक मनु की संज्ञा डॉक्टर बी आर अंबेडकर को दी जाती है। तो यदि आपसे पूछा जाए कि संविधान के पिता या आधुनिक मनु की संज्ञा किसको दी गई है, तो वो बी आर अंबेडकर को दी जाती है। संविधान सभा में डॉक्टर बी आर अंबेडकर का निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा ये क्वेश्चन अक्सर करके बनता है। तो यदि संविधान सभा में डॉक्टर बी आर अंबेडकर का निर्वाचन प्रारंभ में दोस्तों पश्चिम बंगाल से हुआ था, लेकिन क्या हुआ विभाजन के बाद जो पश्चिम बंगाल था तो जहाँ से वो चुने गए थे तो वो हिस्सा क्या हुआ दोस्तों, पूर्वी बंगाल पाकिस्तान में चला गया था। तो इस कारण से उनको वो सीट छोड़नी पड़ी थी। तब जा कर के इनको फिर बा, बाद में उनको मुंबई से क्या किया गया दोस्तों, संविधान सभा में क्या किया गया दोस्तों, मुंबई से इनका निर्वाचन किया गया। संविधान की प्रस्तावना में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का उल्लेख उस दिन के रूप में किया गया है जिस दिन भारत के लोगों ने सभा में संविधान को अपनाया, लागू किया, वह स्वयं को सौंपा। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाए गए संविधान में प्रस्तावना 22 भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी। प्रस्तावना को पूरे संविधान को लागू करने के बाद लागू किया गया। तो दोस्तों जो प्रस्तावना है उसको पूरा संविधान लागू कर दिया गया, उसके बाद प्रस्तावना को लागू किया गया। तो इस तरह से दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो संविधान अपनाया गया था तो उसमें क्या था दोस्तों, उस संविधान में एक प्रस्तावना थी, 22 भाग थे दोस्तों, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और 8 अनुसूचियां थी। और प्रस्तावना को पूरे संविधान को लागू करने के बाद क्या किया गया दोस्तों, लागू किया गया, याद रखेंगे।
संविधान सभा के विकास के चरण तो संविधान के निर्माण में संविधान सभा को दो वर्ष ग्यारह मास तथा अठारह दिन का समय लगा। तो संविधान निर्माण में दोस्तों कितना टाइम लगा? तो दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय दोस्तों लगा। और संविधान के निर्माण में दोस्तों तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस रुपये खर्च हुए। प्रथम चरण दोस्तों जो विकास का चरण है उसमें पहला चरण दोस्तों यह चरण 6 दिसंबर 1946 से 14 अगस्त 1947 तक चला। 6 दिसंबर 1946 से 14 अगस्त 1947 तक चला। इसमें संविधान सभा कैबिनेट मिशन द्वारा सुनाई गई सीमा, सुझाई गई सीमाओं के भीतर, यहाँ पे करेक्ट करेंगे, सुझाई गई सुझाई गई सीमाओं के भीतर कार्य करती रही। तो पहले चरण में क्या हुआ दोस्तों, जो संविधान सभा थी तो उसको कैबिनेट मिशन ने क्या किया था, जो सीमाएँ बताई थी उसके अंदर कार्य करती रही। और इस चरण में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया और इसके आधार पर संविधान का प्रारूप तैयार करने की प्रक्रिया आरंभ हुई। और इसी के आधार, उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर ही क्या हुआ था दोस्तों, जो संविधान का प्रारूप था उसको तैयार करने की प्रक्रिया को प्रारंभ किया गया। आगे देख लेते हैं दोस्तों दूसरे चरण में, दूसरे चरण में दोस्तों, दूसरे चरण में संविधान सभा के विकास के दूसरे चरण में संविधान के निर्माण में संविधान सभा को, यहाँ दोस्तों थोड़ा सा दूसरे चरण में दोस्तों यह चरण 15 अगस्त 1947 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक चला और इस दौरान संविधान सभा एक प्रभुत्व संपन्न एवं अस्थायी संस्था के रूप में कार्य करती रही। इस दौरान संविधान के प्रारूप का संविधान सभा में वाचन किया गया। और दूसरे चरण में क्या हुआ दोस्तों, जो प्रारूप बना था तो उस पर क्या हुआ दोस्तों, वाचन किया गया, वह उस पर व्यापक विचार विमर्श हुआ, वाचन किया गया और उस पर क्या हुआ दोस्तों, व्यापक विस्तृत क्या हुआ दोस्तों, विचार विमर्श हुआ। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक क्या हुआ दोस्तों, दूसरा चरण था। और इसके, इसमें क्या हुआ दोस्तों, संविधान सभा में प्रारूप का वाचन किया गया, संविधान के प्रारूप का वाचन किया गया और उस पर व्यापक विचार विमर्श किया गया। तृतीय चरण थर्ड स्टेज में दोस्तों यह चरण 27 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 27 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से दोस्तों यह क्या हुआ दोस्तों, 27 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 27 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से मार्च उन्नीस सौ बावन तक चला। और इस दौरान संविधान सभा तब तक एक अस्थायी संसद के रूप में कार्य करती रही जब तक भारत में आम चुनाव के पश्चात निर्वाचित प्रतिनिधि नहीं चुने गए, वह नई संसद का निर्माण नहीं हुआ।
तो तीसरे चरण में दोस्तों 27 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से मार्च उन्नीस सौ बावन तक तीसरा चरण मानते हैं। और इस दौरान दोस्तों जो संविधान सभा थी एक अस्थायी संसद के रूप में कार्य करती रही। कब तक कार्य करती रही दोस्तों? जब तक भारत में आम चुनाव के पश्चात निर्वाचित प्रतिनिधि नहीं चुन लिए गए और नई संसद का निर्माण नहीं हो गया, तब तक संविधान सभा जो थी दोस्तों एक स्थायी संसद के रूप में कार्य करती रही। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं। संविधान निर्माताओं ने लगभग 60 देशों के संविधान का अवलोकन किया और इसके प्रारूप में 114 दिनों तक विचार विमर्श हुआ। तो संविधान निर्माताओं ने क्या किया दोस्तों? लगभग 60 देशों के संविधान का क्या किया दोस्तों? अध्ययन किया, अवलोकन किया और इसके प्रारूप पर दोस्तों 114 दिनों तक विचार विमर्श हुआ और उसके बाद जाकर के दोस्तों ये पूरा जो है तो संविधान हम लोगों के सामने आया, जिसको यदि क्या किया जाए दोस्तों, सारे वेदों को एक तरफ रख दिया जाए और संविधान को एक तरफ रख दिया जाए तो संविधान जितना मौलिक है तो जितना सारे वेद मिला करके जितना नैतिकता के पाठ को क्या करेंगे दोस्तों बताएंगे, तो उतना क्या है अकेले संविधान क्या है मौलिक रूप जो है तो मौलिक शिक्षा प्रदान करता है। तो आगे देख लेते हैं दोस्तों संविधान दिवस। तो 26 नवंबर भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 नवंबर क्या है दोस्तों? भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2015 से हुई। तो इसकी शुरुआत दोस्तों वर्ष 2015 से हुई, क्योंकि यह वर्ष संविधान निर्माता doctor B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar के 125वें जन्म दिवस के रूप में मनाया गया था। तो 2015 से क्या किया गया दोस्तों? 26 नवंबर के दिन संविधान दिवस के रूप में मनाने लगे 2015 से। क्यों दोस्तों? क्योंकि 2015 में जो क्या थे, संविधान के निर्माता थे, जो आधुनिक मनु की संज्ञा जिनको प्राप्त है दोस्तों, भीमराव अंबेडकर जी, उनका क्या था दोस्तों, 125वां जन्म दिवस मनाया गया था 2015 में। और उसी दिन से क्या किया गया दोस्तों, 26 नवंबर को, उसी साल से क्या किया गया दोस्तों, 26 नवंबर को भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस तो 15 सितंबर 2015 को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया। तो दोस्तों याद रखेंगे 26 नवंबर को संविधान दिवस और 15 सितंबर को दोस्तों, 15 सितंबर को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2017 में एक प्रस्ताव पारित कर इस दिवस को मनाने की घोषणा की थी।
तो दोस्तों, इस तरह से ये हमारा पहला लेक्चर दोस्तों यहाँ से समाप्त होता है। और दोस्तों, यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद। Thanks for watching.